Hello everyone welcome back to my channel हम लोग का चैनल।
My channel
सो, आज हम लोग क्या बनाने जा रहे हैं?
केक
तो अभी हम लोग बहुत सारा बिस्किट लेके आए हैं तो उसका केक बनाएँगे तो उसका हाँ उसका रेसिपी आप लोग से शेयर करना चाहते हैं।
happy happy biscuit.
तो अभी हम लोग फ़ोटो शूट कर रहे थे देखिए हम लोग फ़ोटो शूट कर रहे थे और रील्स बना रहे थे जो मेरे इंस्टाग्राम में मिलेगा।
मेरे बैलून
सो, अगर आप लोगों को मेरा इंस्टाग्राम का आईडी नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं बता दूंगी वहाँ पे आप जा कर के मुझे फॉलो कर सकते हैं। बहुत सारा अच्छा अच्छा रील्स आते रहता है।
इनका इंस्टाग्राम का नाम है Cute Srishti.
सृष्टि हाँ Cute Srishti.
ओ Cute Srishti और एस्थर नाम से भी मिल सकती है।
हाँ।
ये मौसी ये मौसी।
<laughs>
और मम्मी भी है मम्मी भी।
ये मेरे ऊपर चढ़ चढ़ के हमको हिला हिला के ढंग से कुछ भी वीडियो नहीं करने दे रही है।
और ये हम लोग के पास बैलून है।
हाँ ये इतना सारा इतना ऐसे सामने से सब लोगों को दिखेगा अभी दिख रहा है आप लोगों को। देखिए।
एक स्माइली वाला है और एक दिल वाला।
हाँ तो ये सारा बैलून अभी साक्षी कल खरीद करके लेके आई थी हमको एक भी नहीं दी थी। तो इसे अनफॉलो करें। <laughs> इसे डिसलाइक करें।
और इसे डिसलाइक और अनफॉलो और डोंट नॉट सब्सक्राइब और मुझे कमेंट करें मुझे कमेंट करें मुझे लाइक करें और डिसलाइक ना करें।
तुम मेरा चैनल डाउन कराएगी। इसको इसको ऊपर से फेंक दे नीचे। तो अभी हम लोग दिखाते हैं हम लोग के घर तरफ़ बच्चा लोग बहुत अच्छा से खेल रहा है फुटबॉल क्रिकेट क्रिकेट खेल रहा है।
क्रिकेट नहीं चक्का।
और चक्का खेल रहा है चक्का क्या होता है?
आ, मतलब चप्पल का काट के बनाया जाता है फिर इधर से फेंकते हैं।
अच्छा चक्का।
हाँ।
तो देखते हैं आप लोगों को भी दिखाते हैं बच्चा लोग क्या क्या खेल रहा है। और हम लोग के साइड बहुत अच्छा मौसम किया है। तो चलिए ठंडा मौसम और आसमान भी बहुत अच्छा दिख रहा है।
ठंडा मौसम। <laughs>
तो बैक कैमरा करके आप लोगों को दिखाते हैं और वीडियो पे बने रहिएगा क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग बहुत आ रहा है।
हाँ।
तो बने रहिए। क्या लोग चक्का खेलता है? क्या खेल रहा
घू घू।
घ्यू। क्या पता क्या क्या गेम आजकल निकल गया है वो खेल रहा है बच्चा लोग। साक्षी बता रही कि चप्पल को गोल सा सर्कल सा काट लेता है और उससे खेलता है लेकिन अभी बॉल से खेल रहा है।
हाँ कभी कभी बॉल से खेल रहा है।
और देखिए आसमान कितना अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है। और ये लोग खेल रहा है। और आप लोगों को मेरा ड्रेस भी दिखाते हैं आप लोग कमेंट करके बताइएगा कैसा लग रहा है। ड्रेस मैंने खरीदा है मिंत्रा से और बहुत अच्छा इसका कपड़ा क्वालिटी है।
मिंत्रा पे।
देखिए इसका दुपट्टा भी बहुत अच्छा है और ये सरारा बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। देखिए गोल घूमेंगे तो भी बहुत अच्छा लगेगा। <laughs> तो ये आप लोग भी खरीद सकते हैं और बहुत ही कम
अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा।
तो हम लोग भी बताएँगे कि कितने रेट में ख़रीदे कैसे ख़रीदे सब कुछ बताएँगे। तो आप लोग कमेंट कीजिए तो ही बताएँगे। तो अभी हम लोग केक बनाने नीचे जा रहे हैं तो चलिए चलते हैं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं नीचे केक बनाएँगे।
और
और कैमरा शूटिंग कर रही है कौन?
साक्षी।
यस।
तो चलो चलते हैं। सारा बिस्किट हम लोग लेके आए हैं हैप्पी हैप्पी और ओरियो बिस्किट भी है तो हम लोग ये इसका केक बनाएँगे। चलो तुम्हारा काम तुम्हारा काम है अभी?
ओरियो बिस्किट हम लाए हैं।
क्या काम है? बाय मत करो।
वेट बाय
एक ये में था। रुको खोज दे रहे हैं। सो friends अभी केक बनाना पॉसिबल नहीं हो पाया क्योंकि साक्षी और प्रिंस को घर जाना था, वो लोगों का एग्ज़ाम है तो वो लोगों को पढ़ाई करना है, इसलिए वो लोग चले गए। तो अकेले मेरे से केक नहीं बन पाएगा क्योंकि कोई तो कैमरा पकड़ने के लिए भी होना चाहिए और कोई हेल्प करने के लिए भी होना चाहिए। तो इसलिए आज हम केक नहीं बना रहे, सॉरी। तो कोई बात नहीं, केक नहीं बना रहे तो क्या हुआ, आप लोगों से कुछ और भी शेयर करना चाहते हैं। जैसे अब भी ठंडा का मौसम है तो बहुत ही ज़्यादा डैंड्रफ हो जाते हैं हमारे हेयर में, हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो मैं आप लोगों के लिए कुछ लेकर के आई हूँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। मैं इंस्टाग्राम में देखी थी तो मैं अपने में अप्लाई करना चाहती हूँ, उसका रिज़ल्ट क्या आता है वो आप लोग से भी शेयर करूँगी। तो आप लोग बने रहिए क्योंकि वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए चलते हैं हम लोग। अभी जा रही हूँ हेयर ऑयल लगा लेती हूँ, उसके बाद हेयर शैम्पू जो मैं अपने में अप्लाई करने वाली हूँ वो आप लोग से शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए चलते हैं। सो, अभी मैं हेयर पे ऑयल लगा ली हूँ और हेयर वॉश करने जा रही हूँ। तो कुछ हैक है जो आप लोगों को मैं बताना चाहती हूँ। सो, देखिए हेयर वॉश करने के लिए कुछ कुछ देखिए क्या क्या मैं लेके जा रही हूँ। रुकिए बैक कैमरा करके दिखाती हूँ। ये हेयर अभी बहुत ही ज़्यादा जो मौसम है, ठंडा का मौसम है, जिसके वजह से बहुत ही ज़्यादा डैंड्रफ हो जाता है। तो डैंड्रफ के लिए सॉल्यूशन लेके आई हूँ मैं। तो ये मैंने देखा था वीडियो में, तो मैं अपने में भी अप्लाई करके देखती हूँ कि कैसा रहता है, फिर रिज़ल्ट आप लोगों को भी बताती हूँ। तो अभी मैं जा रही हूँ हेयर वॉश करने और मैं आप लोगों को बैक कैमरा करके दिखाती हूँ कि क्या क्या ले करके हेयर वॉश करने जा रही हूँ। शैम्पू आप यूज़ करते वो शैम्पू यहाँ पे लीजिएगा। और ये है लेमन, ये लेमन मैं ले ली हूँ थोड़ा सा, इसे आधा कट करके निचोड़ करके डालूँगी। और ये है कॉफ़ी पाउडर और ये एलोवेरा जेल। तो इन तीनों का मिक्सचर बनाऊंगी, शैम्पू बनाऊंगी और अपने हेयर पे अप्लाई करूंगी। पहला जो हम लोग लेंगे वो है कॉफ़ी पाउडर और नेक्स्ट जो लेंगे लेमन, इसे काट लेंगे हम लोग दो टुकड़े में और हाफ लेमन ही यूज़ करेंगे। हाफ लेमन है। अब इसे हम लोग इस पे पूरा पूरा का पूरा नींबू निचोड़ लेंगे।
ये आपका हेल्प करेगा, ये लेमन आपका हेल्प करेगा क्योंकि इसमें विटामिन सी होता है, तो आपके जो हेयर में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ हो गया है उसके लिए यूज़फुल है। तो ये आप एक आधा नींबू पूरा निचोड़ लीजिएगा अच्छी तरी-, तरीके से। और नेक्स्ट जो है ये है एलोवेरा जेल, ये हम लोग अप्लाई करेंगे। आप जो नेचुरल एलोवेरा जो लीफ होता है उससे भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, इसलिए ये पतंजलि का एलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ। और थर्ड है शैम्पू, जो आप लोग यूज़ करते हैं वो शैम्पू आप लोग यहाँ पे यूज़ कर लीजिएगा। और इसे अब अच्छे तरीके से फेंट लेना है। देखिए इस तरीके से ये हम लोगों का शैम्पू तैयार हो चुका है, बहुत ही अच्छा। देखिए इसे अब हेयर वॉश कर लेना है। बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है, मुझे तो लग रहा है। सो, अभी हेयर वॉश करके आप लोग से मिलते हैं। सो, मैं नहा धो करके छत आ गई। छत में मैं सोच रही थी कि बहुत ही ज़्यादा धूप होगा, क्योंकि टाइम अभी हो रहा है दो बज रहा है, तो मुझे लगा कि धूप होगा तो आराम से बैठेंगे धूप में। लेकिन ये भूल गए थे कि आज तो कुहासा वाला मौसम किया है। और बाल धो करके नहा करके छत में जब आई तो देख रही हूँ कि चारों तरफ तो कुहासा है, धूप का तो नामो निशान नहीं है। लेकिन कोई बात नहीं, I will manage. सो आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि मेरा जो हेयर वॉश मैं की हूँ, जो जो जैसे कॉफ़ी पाउडर ये सारा चीज़ यूज करके देखिए मेरे हेयर वॉश के बाद कितना अच्छा मेरा हेयर लग रहा है। मुझे कंडीशनिंग, कंडीशनर लगाने का भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ा, क्योंकि हेयर इतना ज़्यादा सिल्की लग रहा है। सूखने के बाद पता चलेगा कि हेयर है वो नेचुरली कैसा लगता है। अभी तो भीगा में बहुत अच्छा एकदम सॉफ्ट लग रहा है, लेकिन देखते हैं सूखने के बाद कैसा लगता है। तो सूखने के बाद आप लोग से मिलते हैं, तब तक लंच कर लेते हैं नीचे जा कर के, क्योंकि ऊपर रहने से कोई फ़ायदा नहीं है, धूप तो है नहीं, तो नीचे चलते हैं। आप लोग भी चलिए। सो friends, ये है मेरा आज का लंच। जैसे ये है साग, पालक साग और आलू है, ये है मेरा आमलेट, ये चटनी है कुदरुम का, और ये है चिकन। इतना सारा मटेरियल आज हम संडे का मेरा प्लान है आज ये सारा चीज़ खाने का। तो अभी हम ये खाते हैं, उसके बाद मिलते हैं आप लोगों से।
फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बता रही थी हेयर रिलेटेड प्रॉब्लम जो गर्ल्स लोगों को भी होता है, बॉयज़ लोगों को भी होता है। अभी ठंडा पे तो बहुत ही ज़्यादा होता है डैंड्रफ, इससे छुटकारा पाना बहुत ही मुश्किल होता है। आप लोगों को भी पता है, जिन लोगों का हेयर में डैंड्रफ हो जाता है वो कुछ भी करे जल्दी नहीं जाता है, बहुत ही ज़िद्दी होता है। तो आज मैं आप लोगों को जैसे शैम्पू अप्लाई करने के लिए बताई, सीरियसली मैं खुद पे अप्लाई की हूँ। ये मैं इंस्टाग्राम पे देखी थी, जहाँ पे मुझे उतना बिलीव नहीं हुआ था, बट मैं सोची एक बार ट्राई करके देखती हूँ, ट्राई करने में क्या जाता है। सीरियसली बोलूँ फ्रेंड्स तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आया है। मुझे एकदम जब हेयर वॉश की थी उसी टाइम से अच्छा लग रहा था, अभी तो हेयर सूख भी गया और मेरा हेयर का जो मतलब बहुत अच्छा लग रहा है। मैं आप लोगों को कैसे एक्सप्लेन करूँ, आप लोग भी एक बार यूज़ कीजिए, बहुत अच्छा लगा। स्पा वगैरह जो लोग कराते हैं पार्लर में जा कर के, जो hundred, five hundred, six hundred, thousand rupees खर्च करते हैं, वो भी फेल है। अब बस जो मैं रेमेडी आप लोगों को बताई हूँ वो आँख बंद कर करके आप लोग एक बार अप्लाई करके देखिए, ज़रूर से रिज़ल्ट आएगा। और नेचुरल जो होम रेमेडी होता है ना, वो जल्दी काम नहीं करता है। एक से दो बार, दो से तीन बार अप्लाई कीजिए, आपको ज़रूर डेफिनेटली रिज़ल्ट आएगा। और मुझे तो वन वॉश में ही लग रहा है कि मेरा हेयर बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत ही ज़्यादा स्मूथ लग रहा है, लग रहा है कि हेयर स्पा करा करके आई हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोगों को यही एक्सपीरियंस मैं शेयर करने वाली थी। तो वीडियो को, आज का वीडियो को यहीं तक एंड करती हूँ। फिर से आऊँगी छोटे-छोटे ब्लॉग के साथ, जैसे आप लोगों से मिलते रहती हूँ। तब तक आप लोग मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और मेरा चैनल मोनेटाइज हो चुका है तो आप लोग जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा देखिए ताकि मेरा फर्स्ट पेमेंट आ सके। सो बाय बाय, फिर आएंगे।